हेलो एवरीवन, स्वागत है एक नई वीडियो में। और आज की वीडियो होने वाली है भाई, ये नाम सबने सब जगह देख लिया होगा, इसकी बहुत ही ऐड चलती है आजकल, इंस्टाग्राम पे भी, यूट्यूब पे भी, मतलब जब भी खोलते हैं दिन में दो तीन बार तो सामने आ ही जाती है इसकी ऐड। और उसमें क्या दिखाते हैं कि इसके जो दूध है उसमें इतनी मोटी मलाई आती है कि जो गांव में हमारी ओरिजिनल भैंस का दूध है उसमें भी नहीं आती होगी, मतलब वो जैसे हाथ से ऐसे उठा के ही डालते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना आज इसको टेस्ट कर लिया जाए और खुद से जाना जाए कि इसमें सच में इतनी मलाई आती है या नहीं आती है। तो हमने भी दो आधा आधा लीटर की पैकिंग मंगवा ली है और अब हम इसको गर्म करके और देखते हैं कि इसमें कितनी मलाई आएगी, क्या कुछ होगा। तो इस पे जो एमआरपी है वो ऑलमोस्ट रुपीज़ फिफ्टी टू है, मतलब अभी के जो चल रहा है, हो सकता है ऊपर नीचे होता हो उनका, मेरे को पता नहीं है इस चीज़ का। लेकिन जो उस पे ऑनलाइन जब ऑर्डर किया था तो फोर्टी सेवन रुपीज़ पर पैकेट पड़ा है हमें, तो ऑलमोस्ट नाइन्टी फाइव के अराउंड हो गया। लेकिन मेरे को ये दूध है जो काफ़ी कॉस्टली लगा है, मतलब जब अगर हम गांव में भैंस का भी लेते हैं जैसे, तो वो भी अगर दिल्ली एनसीआर में लेंगे तो सत्तर के अराउंड मिल जाएगा, सत्तर रुपये के, और गांव में तो और भी सस्ता है, फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ आपको मिल जाता है। लेकिन ये हमें नाइन्टी फाइव तो हंड्रेड रुपीज़ का ही हो गया एक लीटर, तो कॉस्टली तो है ही, सीधी सी बात है। लेकिन जो मलाई और वो सब देख के ऑनलाइन जब एड में देखते हैं तो काफ़ी मतलब क्यूरियोसिटी थी कि सच में इतनी मोटी मलाई आती है क्या, तो वो टेस्ट करने के लिए दूध मंगवाया गया है और वो करते हैं।
तो भैया आज की वीडियो में हम दो टेस्ट करने वाले हैं। पहले टेस्ट ये करेंगे कि भैया एक किलो दूध में कितनी मलाई निकलती है, और दूसरा ये चेक करेंगे कि अगर नॉर्मल किसी दूध को, फॉर एग्जांपल अगर मुझे लगता है अमूल का दूध सब जगह मिलता है, तो एक किलो अमूल के दूध में कितनी मलाई निकलती है, तो क्या डिफरेंस है वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो भैया सबसे पहले हमने काम करा, country delight का एक किलो दूध हमने अच्छी तरह उबाल लिया है, और उबाल के एक बढ़िया सा उबाल आने के बाद गैस को बंद कर देना है, और बंद करने के बाद हमने इसको रख देना है फ्रिज में। अब भैया दूध का एक्सपेरिमेंट तो चल रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है ये देखो, यहाँ भैया नारियल का भी एक कंपैरिजन हो रहा है। चैनल पे एक वीडियो लाइव हो गया जिसमें नारियल में कितना पानी निकलता है country delight के, वो भी हमने दिखाया है। एक भैया ऑनेस्ट ओपिनियन जो आपके सामने रखा है, और अब दूध का भी रखने वाले हैं। पूरी रात भर इस दूध को हमने फ्रिज में रखा, और अब ये भैया मलाई जो आई है ना वो आपके सामने है। अब देखो जितना वीडियो या एड्स में दिखी थी उतनी गाड़ी तो नहीं आई है, बट स्टिल सेटिस्फैक्ट्री मैं कह सकता हूँ, अच्छी क्वांटिटी मलाई है। तो भैया जो घर पे घी निकालना चाहते हैं ना उनके लिए एक बढ़िया क्वांटिटी की ये मलाई हो सकती है। मुझे लगता है जो ऐड में दिखाते हैं वो कम से कम दो तीन किलो दूध गर्म करते होंगे, और फिर उसके बाद जो मलाई बनती होगी ना वो शायद ज़्यादा थिक दिखती होगी, लेकिन एक किलो में भैया जो क्वांटिटी निकली वो आपके सामने है। मैं ये नहीं कहूँगा कम है, क्योंकि किसी से कंपेयर करोगे तभी तो आप कुछ कह पाओगे। उसके लिए हमें अमूल का दूध भी भैया गर्म करके आपको दिखाना पड़ेगा, तभी आप शायद कुछ बोल पाओ इस बारे में। तो अब दूसरा स्टेप जो है वो ये है कि यही अमूल का दूध, सबसे महंगे वाला अमूल का दूध जो है फुल क्रीम हम ले आए हैं, और जो कि लगभग सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का है। तो जो country delight का था लगभग पचानवे रुपये का एक किलो था, ये सिक्सटी सिक्स का है। तो मोटा मोटा बात की जाए तो उस अमाउंट में ये डेढ़ किलो दूध जो है अमूल का लाया जा सकता है बड़े आराम से। बट कोई बात नहीं, यहाँ पे पहले हम एक किलो अमूल के दूध को गर्म करते हैं। गर्म करने के बाद भी वही काम करने वाले हैं, तो गैस ऑन कर दिया है और इस दूध का वेट करते हैं उबाल आने तक। जब एक उबाल आ जाएगा हम इसको भी ओवरनाइट जो है फ्रिज में रखेंगे, फिर आपको दिखाएंगे कि भैया इस एक किलो दूध में यानी अमूल के दूध में कितनी मलाई आती है, ताकि क्वांटिटी को भी कंपेयर किया जा सके। और दूसरा भैया मे बी क्वालिटी तो देखो वीडियो में दिखाना पॉसिबल नहीं है, टेस्ट करके पॉसिबल है, तो वो चीज़ हम शायद अगले वीडियोज़ में कहीं बात करें। तो ओवरनाइट हमने दूध को रखा उबालने के बाद, और जो मलाई आएगी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो मलाई, नो डाउट ये तो मानना पड़ेगा जो country delight की मलाई थी वो काफ़ी थिक थी, लेकिन अमूल की जो मलाई है यहाँ पे थोड़ी पतली है और भैया क्वांटिटी तो श्योर सी बात है उससे कम लगी रही है। अब दोनों को साइड बाई साइड कंपेयर करें उससे पहले मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, जो दूध दोनों ही बचे हुए काफ़ी अच्छे लग रहे थे, लेकिन ये थोड़ी सी येलोइश लगी। अमूल की जो क्रीम थी, क्रीम है मतलब बेसिकली क्रीम कह लो मलाई कह लो, लेकिन country delight वाली थोड़ी वाइटिश टाइप थी। एक काम करते हैं दोनों को पैरेलल रखते हैं, फिर आपको शायद ज़्यादा समझ में आएगा। अब ये जो मलाई है राइट साइड वाली आप देख रहे हो ये country delight की है, लेफ़्ट वाली अमूल की है। तो क्वांटिटी देखो थोड़ी कम है, बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर डेढ़ किलो दूध अमूल का उबाला जाएगा ना तो ऑलमोस्ट जो क्वांटिटी है वो तो सिमिलर सी हो जाएगी, यानी कि हंड्रेड रुपीज़ का आप कोई भी मिल्क पैसों के हिसाब से अगर भैया हंड्रेड सौ रुपये को आप उबालोगे ना तो मलाई जो है आपको सेम ऑलमोस्ट मिल जाएगी, टेस्ट भी डिफर हो सकता है। और दोस्तों एक वीडियो में तुमने ये भी देखा था कि, कि बोला गया था कि एक महीने के दूध से किसी ने एक किलो घी भी जो है निकाल लिया था इस मलाई से। तो अगर इस वीडियो का रिस्पॉन्स अच्छा रहा होगा तो भैया घी की ट्राई करेंगे कि इस पर्टिकुलर क्वांटिटी में कितना घी इस मलाई से निकल सकता है, वो भी कंपेयर करके दिखा देंगे। बाकी आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मतलब country delight के साथ कमेंट करके ज़रूर बताना। हमें तो भैया नॉर्मली लगा, पैसों की अगर बात की जाए तो कुछ खास वैल्यू ऐड जो है ये नहीं करता है। Thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। कमेंट करके आप भी बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा।